Hi everybody, welcome back to my channel. My name is Diksha Raja and I hope you are absolutely fine. So guys, आज हम करेंगे one idiom which will be a idiom of the day that is rainy day. अब Rainy day से ये समझ आ रहा होगा कि बरसाती दिन की बात हो रही है, पर नो, Rainy day का मतलब यहाँ बिल्कुल डिफरेंट है। अगर हम ईडियम्स की बात करें तो Rainy day से मतलब ये समझ आता है जब हम बात करते हैं अपने कठिन समय की, जब हम अपनी लाइफ में बहुत कठिन समय देखते हैं या कभी-कभी हम ऐसे बोलते हैं कि हमें कुछ पैसा कठिन समय के लिए बचा कर रखना चाहिए, क्योंकि हार्ड टाइम तो कभी भी आ सकता है, फ्यूचर इज अनसर्टेन, क्या पता कल आ जाए, क्या पता भगवान करे आए भी ना। तो ऐसी चीज़ों के लिए एक ईडियम है that is rainy day. इसका मतलब होता है कठिनाइयों का समय, मतलब डिफिकल्ट टाइम। जैसे आपके पास पैसा है, आप उसको थोड़ा सा सेव रखते हो। क्यों करते हो सेव? क्योंकि इन फ्यूचर अगर कोई भी इंसिडेंट हो जाता है या कोई भी डिफिकल्टी आ जाती है, आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो इसका ईडियम यहाँ पर हम रिलेट कर सकते हैं, जैसे we must save some money for rainy day. So अब आपको समझ आया कि हमें कुछ पैसा बचाना चाहिए, we must save some money for rainy day का मतलब है कि कठिनाइयों के टाइम या कठिनाइयों के समय हमें कुछ पैसा बचाना चाहिए। जब हमारा बुरा वक्त आए या कोई ऐसी मुश्किल आ जाए तब हम अपना पैसा बचाएंगे तो वो वहाँ काम आएगा। तो आपको समझ आया Rainy Day का मतलब कि Rainy Day का मतलब है यहाँ पर कठिनाइयों का समय, जब कोई मुश्किल आ जाए लाइफ में। Is that clear? कभी आप ये मत समझना कि Rainy Day का मतलब बरसाती दिन से होगा। यहाँ इसका मीनिंग ये है कि जब हम कोई हार्ड टाइम की बात करें तब हम Rainy Day word use करते हैं as an idiom. Is that clear? Thank you so much. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो don't forget to like, share and subscribe and save this post for later use. Thank you.